ओमकरिंशी महागड़े शाय नमा दाधी दाधी दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज चैत्रपूर्मा हैं चैत्रपूर्मा के दिन भगवान लक्ष्मी नारायन की पूचा करने से सभी बिगड़े काम बन जाते हैं और यश एश्वर्णे की प्राप्ति होती है आज के द इसनान का दान करने से पुन्यफल की प्राप्ति होती है कष्टों से चुटकारा मिलता है इस दिन भगवान बिश्टूमा लक्ष्मी का पूचन करने से घर में सुक्सम्रथी का आगमन होता है इस दिन भगवान सत्य नारायन की पूचा करवाना बहुत ही शुब माना जाता मानेताओं के अनुसार आज के दिन भगवान सत्य नारायन की कथा सुनने मात से ही भगवान लक्षमी नारायन की असीन कृपा प्राप्त होती है भगवान सत्य नारायन की कृपा से मनचाहा बर्दान मिलता है और समस्त पापों का नाश हो जाता है आज के दिन भगवान सत्य नारायन की कथा सुनने मात्य से ही भगवान सत्य नारायन की कृपा से बिगड़े कारे बन जाते हैं और सुक्सम्रथी की प्राप्ती होती है कष्टों से छुटकारा मिलता है सत्य को नारायन के रूप में पूजना ही सत्य नारायन की पूजा है इसका दूशना अर्थ यह भी है कि संसार में एक मात्र नारायन ही सत्य है बाकी सब माया है सत्य में ही सारा जग समाया हुआ है सत्य के सहारे ही शेश भागवान प्रत्वी को धारन करते है सत्य नारायन व्रत की कथा पुरा काल में सौनकादिक रिशी नेमिशारण इस्थित महर्शी सूत के आस्रम पर पहुँचे रिशी कर महर्शी सूत से प्रश्ण करते हैं कि लौकिक कष्ट मुप्ती सांसारिक सुक्सम्रती एबम पाल लौकिक लक्ष की सिद्धी के लिए सरल उपाई क्या है महर्शी सूत सौनकादिक रिश्ण को बताते हैं कि ऐसा ही प्रश्ण नारज जी ने भगवान विश्णू से किया था नारज जी भगवान विश्णू के पास जाकर उनके इस्तुती करते हैं इस्तुती सुनने के अनंतर भगवान श्री विश्णू जी ने नारज जी से कहा महाभाग आप किस प्रयोजन से यहां आए हैं आपके मन में क्या है कहिए नारज जी बोले भगवन मृत्य लोक में अपने पाप कर्मों के द्वारा विभिन योनियों में उत्पन सभी लोग बहुत प्रकार के कलेशों से दुखी हो रहे हैं हे नात किस लगो उपाए से उनके कश्टों का निवारण हो सकेगा यदि आपकी मेरे उपर क्रपा हो तो वह सब मैं सुनना चाहता हूँ उसे बताईए शी भगवान ने कहा हे बस संसार के उपर अनुख्रे करने की इक्छा से आपने बहुत अच्छी बात पूछी है जिस प्रत के करने से प्राणी मोहों से मुक्त हो जाता है उसे आपको बताता हूँ सुने हे बत स्वर्ग और नत्यू लोक में दुलब भगवान सत्य नारायन का एक माहान पुन्य प्रत प्रत है आपके इसने के कारण इस समय मैं उसे कह रहा हूँ अच्छी प्रकार बिधी बिधान से भगवान सत्य नारायन ब्रत करके मनुश्य सीख रही सुख प्राप्त कर पर लोक में मुक्ष प्राप्त कर सकता है भगवान की ऐसी बाणी सुनकर नारद मुनी ने कहा प्रभू इस ब्रत को कहने का फल क्या है इसका बिधान क्या है? इस ब्रत को किस ने किया? और इसे कब करना चाहिए? यह सब बिस्तारपूर पर बतलाईए। श्री भगवान ने कहा, यह सत्य नारायन ब्रत, दुख, शोक, आदी का शमन करने वाला, धन्धाने की ब्रत्धी करने वाला, सौभागे और संतान देने वाला, तथा सर्वत्र विजय प्रदान करने वाला है। जिस किसी भी दिन भक्ति और श्रद्धा से समनवित होकर मनुश्य भ्रामणों और बंदु बांधवों के साथ धर्मी तत्पर होकर साइकाल भगवान सत्य नारायन की पूजा करें। निवेद के रूप में उत्तमकोटी के भोचनिय प्रदात को सवाया मात्रा में भक्ति पूर्वक अर्वित करना चाहिए। केले के फल, घी, दूद, कैहूं का चूण, अत्वा कैहूं के चूण के अभाव में साथी चावल का चूण, शक्कर या गुड यह सब बक्षय सामगरी सवाया मात्रा में एक्रत्र कर निवेदित करनी चाहिए। बंधू बांधवों के साथ श्री सत्यनारान भगवान की कथा सुनकर ब्रामणों को दक्षरा देने चाहिए। तदंतर बंधू बांधवों के साथ ब्रामणों को भूजन कराना चाहिए। भक्ति पूर्वर प्रशाद ग्रहन कर नत्य कीत आदी का आयोजन करना चाहें तदंतर भगवान सत्य नारायन का इस्मर्ण करते हुए अपनी घर जाना चाहें ऐसा करने से मनुश्यों की अबलाशाएं अवश्य पूर्ण होती हैं विशेश रूप से कल्योग में प्रत्वी लोग में यह सबसे छोटा सा उपाय है इतनी कथा सुना कर सूजी बोले प्रत्वी पर सबसे पहले सत्ता नारायन कर ब्रत किस ने किया था अब मैं यह कथा सुनाता हूँ काशी नगर में एक अत्यंत नेधन भ्रामर भूप प्यास से ब्याकुल होकर प्रति दिन प्रत्वी पर भटकता था भागवान ने उस दुखी भ्रामर को देखकर एक ब्रत्वी भ्रामर का रूप धारण किया और उस भ्रामर से उसके कष्टों के बारे में पूचा भ्रामर बोला मैं आत्यंत दरिद्र हूँ भिक्षा के लिए प्रत्वी पर घूमता रहता हूँ यदि मेरी इस दरिद्ता को दूर करने का कोई उपाई आप जानते हैं तो करपा करके बताए ब्रद्र भ्रामर बोले, हे भ्रामर दीव, सत्य नारायन भगवान विष्णु अभीष्ट फल को देने पाले हैं हे बिप्र, तुम उनका उत्तम ब्रत करो, जिसके करने से मनुष्य सभी दुखों से मुग्ध हो जाता है प्रत के बिधान को भी भगवान ने भ्रामर को बिधी पूर्वक बताया भ्रामर ने अगले दिन प्रत करने का संकल्प किया ऐसा संकल्प करके बह भ्रामर बिख्षा के लिए चल पड़ा उस दिन भ्रामर को बिख्षा में बहुत सा धन प्राप्त हुआ उसी धन से उसने बंदू बांधवों के साथ भगवान सत्य नारायन का प्रत किया इस प्रत के प्रभाव से बहश्रेष्ट भ्रामर सभी दुखों से मुक्त हो का समस्त संपत्तियों से संपन हो गया उस दिन से लेकर प्रतेख महीने उसने यह प्रत किया इस प्रकार भगवान सत्य नारायन के इस प्रत को करके वह श्रेष्ट भ्रामर सभी पापों से मुक्त हो गया और उसने दुरलब मुक्ष को प्राप्त किया शूची ने कहा हे श्रेष्ट मुनियों अब एक और कथा कहता हूँ पूर्वकाल में उलका मुक्ष नाम का एक पुधिमान राजा था वह सत्य बक्ता और जितेंद्रिय था प्रतिदिन देविस्थानों पर जाता था गरीवों को धन दे कर उनके कश्ट दूर करता था उसकी पत्नी सुन्दर और सती साथ भी थी भद्र शीला नदी के टटपर उन दोनों ने शी सत्यनायन भगवान का प्रत किया उस समय बहां साथू नामक एक वहष्य आया उसके पास ब्यापार के लिए बहुत सा धन था राजा को प्रत करते देख उसने बिने से पूछा ही राजन भक्ति युक्ति चित्ति से यह आप क्या कर रहे हैं मेरी सुनने की इक्षा है क्रप्या आप मुझे भी बतलाईए महराज उलका मुख ने कहा ही साथू वहष्य मैं अपने बंदू बांदवों के साथ पुत्रादी की प्राप्ति के लिए महाशक्ति मान सत्य नारायन भगवान का ब्रदबा पूजन कर रहा हूँ राजा के यह बचन सुनकर साथू नामक वेश्य ने आदर से कहा हे राजन मुझे भी इसका सब बिधान बताईए मैं भी आपके कथानुसार इस ब्रत को करूँगा मेरे यहां भी कोई संतान नहीं है मुझे विश्वास है कि इससे निष्चे ही मेरे यहां संतान होगे राजा से यह बिधान सुन ब्यापार से निप्रत हो वेवैश्य खुशी खुशी अपने घर आया वैश्य ने अपनी पत्ने लीलावती से संतान देने वाले उस ब्रत का समाचा सुनाया और प्रण किया कि जब हमारे यहां संतान होगी तम मैं इस ब्रत को करूँगा एक दिन उसके पत्नी लीला बती सांसारिक धर में प्रवत होकर गर्वती हो गए दसमे महीने में उसने एक सुन्दा कन्या को जर्म दिया कन्या का नाम कलावती रखा गया इसके बाद लीला बती ने अपने पती को इस्वरन दिलाया कि आपने जो भगवान का प्रत करने का संकल्प किया था अब आप उसे पूरा कीजिए सादू वैश्य ने कहा ही प्रीय मैं कन्या के विभापर इस ब्रत को करूँगा इस प्रकार अपनी पत्नी को आशवाशन दे बहन ब्यापार करने चला गया काफी दिनों पश्चाद बहन लोटा तो उसने नगर में सक्खियों के साथ अपनी पुत्री को खेलते देखा वैश्य ने ततकाल एक दूद को बुला कर कहा कि उसकी पुत्री के लिए कोई सुयोग के बर की तलाश करो सादो नामक वैश्य की आक्या पाका दूद कंचन नगर पहुचा और उनकी लड़की के लिए एक सुयोग के बढ़ेक पुत्र ले आया बड़िक पुत्र को देखकर साधू नामक वैश्य ने अपने बंदो बांधवों सहित प्रसन्य चित्र होकर अपनी पुत्री का विभा उसके साथ कर दिया वैश्य विभा के समय भी सत्य नारायन भगवान का प्रतकर न भूल गया इस पर श्री सत्य नारायन भगवान क्रोधित हो गए, उन्होंने वैश्य को शांत दिया कि तुम्हें दारुन दुख प्राप्त होगा अपनी काड़े में कुशल, साधू नामक वैश्य, अपने जमाता सहित, नावों को लेकर ब्यापार करने के लिए समुंदर के समीब इस्थित, रतन सारपुर नगर में गया दौनों ससु जमाई, चंदर केतु राजा की नगर में ब्यापार करने लगे एक दिन भगवान सत्यनारायम के माया से प्रेरित एक चोर राजा का धन चुरा कर भागा जा रहा था राजा के दूतों को अपने पीछे आते देख चोर ने घबरा कर राजा के धन को उसी नाप में छुपा कर रख दिया जहां वे ससु जमाई ठैरे थे ऐसा करने के बाद बहँ भाग गया जब दूतों ने उस साधू बैश्यक के पास राजा के धन को रखा देखा तो ससु जमाता दोनों को बांद कर ले गए और राजा के समीब जाकर बोले हम ये दो चोर पकर लाएं राजा ने बिना उन दोनों की बात सुने ही उन्हें कारगार में डालने की आग्या दे दे इस प्रकार राजा की आग्या से उनको कठिन कारावास में डाल दिया गया तदा उनका धन भी छीन लिया गया सत्य नारायन भगवान के शांप के कारण सादू वैशे की पतनी लीलाबती बाप पुत्री कलाबती भी घर पत बहुत दुखी हुई उनके घरों में रखा धन चोर ले गए एक दिन शारिगवा मानसिक पीड़ा तता भूँख प्यास से अती दुखित हो भोजन के जिनता में कलाबती एक भ्रामर के घर गई उसने भ्रामर को श्री सत्य नारायन भगवान का ब्रत करते देखा उसने कथा सुनी तथा प्रशाद क्रहन कर रात को घर आई माता ने कलाबती से पूँचा हे पुत्रे तू अब तक कहा रही वा तेरे मन में क्या है कलाबती बोली हे माता मैंने एक भ्रामर के घर श्री सत्य नारायन भगवान का ब्रत होते देखा है मैं भी ये कहना चाहती हूँ कलाबती के बचन सुनका लीला बती ने सत्य नारायन भगवान के पूजन के तेयारी की उसने परिवार और बंधुव सहित श्री सत्य नारायन भगवान का पूजन पाप्रत किया और बर्मांगा कि मेरे पती और दामाद शेगर ही घर पापस लोटाएं साथ ही भगवान से प्रातना की कि हम सब का अप्राश शमा करो श्री सत्य नारायन भगवान इस ब्रत से चंतुष्ट हो गए उन्होंने राजाचंद केतु को सपन में दर्शन दी कर कहा ही राजन जिन दोनों वैश्यों को तुमने बंदी बना रखा है फिर ने दोश हैं उन्हें प्रातन ही छोड़ दो अन्य था मैं तेरा धन राज्य पुत्रादी सब नश्ट कर दूँगा राजा से ऐसे बचन खेकर भगवान अंतरध्यान हो गए प्रातन काल राजा चंद्र केतु ने सभा में सब को अपना सपन सुनाया और सैनिकों को आग्यादी के दोनों बड़े पुत्रों को कैसे मुक्त कर सभा में लाया जाए दोनों ने आते ही राजा को प्रडाम किया राजा ने उनसे कहा है महानो भावो अब तुम्हे कोई भैन नहीं है तो मुक्त हो ऐसा कहकर राजा ने उनको नए नए बस्ता भूशन पहनाए तथा उनका जितना धन लिया था उससे दूना लोटा कर आदर से बिदा गिया दौनों वैशे अपने घर को चल दिये वैशे के घर आने से पहले ही एक दूत ने घर आकर बताया कि सेवची अपने दामा तता बंदू वर्गों के साथ भहुत सारा धन लेकर घर पधार रहे हैं दूत की मुख से यह बात सुनकर बह महान आनंद से बिलह हो गई और वह साथवी ने श्री सत्यनारायन भगवान की पूजा करके अपनी पुत्री से कहा मैं साथू के दर्शन के लिए जा रहे हूं तुम शीक्र आओ माता का ऐसा बचन सुनकर ब्रत को समाप्त करके प्रशा के जल में तुबो दिया अपनी कन्या की यह दशा देखकर साथू बन्या बहुत दुखी हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनारायन ने यह अपहरण किया है अथवा हम सभी भगवान सत्य देप की माया से मोहित हो रहे हैं अपनी धन्शक्ति के अनुसार में का कहकर उसने अपने मन की इक्षा प्रकट की और बारंबार भगवान सत्य देप को डंडवर्ट प्रणाम किया इससे सत्यनारायन भगवान प्रसंद हो गया और उन्होंने सादू वैश्य को बताया कि तुम्हारी कन्या प्रशाद छोड़कर अपने पती को देखने चली ग पती को देखकर कलाबती प्रसंद हो गई सादू वैश्य पूर्मा तथा संक्रांती परवों पर भगवान सत्यनारायन का पूजन करते हुए इस लोक में सुख फोग कर अंतमे भै सत्य पूर्ण पैकुंट लोक में चला गया श्री शूर्ण जी कहते हैं जो व्यक्ति इस परमदोलब श्री सत्यनारायन के ब्रत को करता है और पुन्यमाई तथा फल्दायनी भगवान की कथा को भक्ति युक्त हो का सुनता है उसे भगवान सत्यनारायन की क्रपा से धन धानने आदी की प्राप्ति होती है दरित्र धन वान हो जाते हैं, बंधन में पड़ा हुआ बंधन से मुक्त हो जाता है, डरा हुआ व्यक्ति भैसे मुक्त हो जाता है, यह सत्य बात है, इसमें शंशर नहीं है, भगवान सत्य नारायन की कथा को सच्चे मन से सुनने मातर से ही, सभी मनों कामनाएं पूर्ण हो जाती है, उमी झाल झाल